नमस्कार, मैं शिवम, आप देख रहे हैं online news india. बड़ी खबर निकल के आ रही है पश्चिम बंगाल से। पश्चिम बंगाल की भवानीपुर विधानसभा सीट, जहां से Mamata Banerjee उपचुनाव लड़ी थी। Mamata Banerjee भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार प्रियंका टिबरेवाल को मात दे दी है। जी हां, करारी शिकस्त मिली है भारतीय जनता पार्टी को पश्चिम बंगाल के अंदर उपचुनाव में। 22 राउंड की काउंटिंग होनी है और अभी 4 राउंड की काउंटिंग में Mamata Banerjee साफ तौर से जीत दर्ज करती हुई दिखाई पड़ रही हैं और करीब 16,000 वोटों की बढ़त बना चुकी हैं Mamata Banerjee. जी हां, सही सुन रहे हैं आप, मात्र 4 राउंड के काउंटिंग में Mamata Banerjee 16,000 वोटों की बढ़त बना चुकी हैं। सुबह सुबह यह खबर आई। 3 अक्टूबर है आज। 3 अक्टूबर के भवानीपुर के साथ जो दो और पश्चिम बंगाल के विधानसभा है, वहां पे जो उपचुनाव हुआ था उसके परिणाम आने थे और रुझानों में ही भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त मिलती हुई दिखाई पड़ रही है और भारतीय जनता पार्टी ने अपने हथियार डाल दिए हैं। जी हां, सही सुन रहे हैं आप, भारतीय जनता पार्टी ने अपने हथियार डाल दिए हैं। पूरा वाक्य क्या है समझाते हैं आपको, पूरी खबर विस्तार से समझाते हैं। Mamata Banerjee के खिलाफ पश्चिम बंगाल के भवानीपुर विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी के द्वारा प्रियंका टिबरेवाल को उम्मीदवार के तौर पे उतारा गया था और प्रियंका टिबरेवाल अपनी जमानत बचा लें ये भी मुमकिन दिखाई नहीं पड़ रहा है। जी हां, प्रियंका टिबरेवाल अपनी जमानत बचा पाएं ये आसार भी दिखाई नहीं पड़ रहे हैं। मात्र 4 राउंड की काउंटिंग में ही Mamata Banerjee 16,000 से ज्यादा वोटों की लीड बना चुकी हैं। इसके साथ दो अन्य विधानसभा जो और हैं, जंगीपुर और शमशेरगंज, इन दोनों विधानसभाओं में भी टीएमसी के उम्मीदवार भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को करारी शिकस्त दे रहे हैं। जी हां, करारी शिकस्त मिल रही है भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों को। जंगीपुर से टीएमसी के उम्मीदवार हैं जाकिर हुसैन और भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हैं सुजीत दास। सुजीत दास को करारी शिकस्त मिल रही है और जाकिर हुसैन करीब 8000 वोटों की लीड ले चुके हैं सुजीत दास से। आप समझिए कि Mamata Banerjee की ताकत क्या है, Mamata Banerjee का रुतबा क्या है पश्चिम बंगाल के अंदर। इसी के साथ शमशेरगंज से भी ऐसी ही तस्वीर निकल के सामने आ रही है, जहां पर टीएमसी के उम्मीदवार अमीरुल इस्लाम भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार मिलन घोष को साफ तौर से शिकस्त देते हुए दिखाई पड़ रहे हैं और करीब 6000 वोटों से लीड बना चुके हैं टीएमसी के उम्मीदवार अमीरुल इस्लाम। तो कहीं ना कहीं जो पिक्चर है वो अभी से ही क्लियर हो गई है कि Mamata Banerjee प्रचंड वोटों के साथ भवानीपुर सीट से जीत दर्ज करने वाली हैं, साफ तौर से ये दिखाई पड़ रहा है। और भारतीय जनता पार्टी अभी से ही हथियार डाल चुकी है। भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर में मातम पसरा हुआ है। जी हाँ, मातम पसरा हुआ है। और ये मातम उससे भी गंभीर है जब पश्चिम बंगाल में Mamata Banerjee ने 213 सीट जीतकर प्रचंड बहुमत हासिल किया था और भारतीय जनता पार्टी मात्र 77 सीटों पर सिमट गई थी। और ये मातम उससे भी गंभीर दिखाई पड़ रहा है। Mamata Banerjee ने ऐलान किया था, अगर वो उपचुनाव हार जाती हैं तो वो मुख्यमंत्री नहीं रहेंगी। और Mamata Banerjee एकमात्र पूरे हिंदुस्तान में ऐसी नेता हैं जो बात को कहती हैं वो वही बात करती हैं, उसी बात पे अमल रहती हैं। भवानीपुर Mamata Banerjee की पैतृक सीट है और पारंपरिक तरीके से भवानीपुर से ही Mamata Banerjee चुनाव जीतती आई हैं और चुनाव लड़ती आई हैं। 2011 में Mamata Banerjee प्रचंड बहुमत के साथ भवानीपुर सीट से जीत दर्ज की थी। उसके बाद 2016 में प्रचंड बहुमत के साथ Mamata Banerjee भवानीपुर सीट से जीत दर्ज की, लेकिन 2021 में 2021 में Mamata Banerjee ने नंदीग्राम से चुनाव लड़ा और शुभेंदु अधिकारी से चुनाव हार गई। और ये क्यों हुआ था? क्योंकि शुभेंदु अधिकारी ने चैलेंज किया था Mamata Banerjee को कि वो आए नंदीग्राम से चुनाव लड़के दिखाएं। तब Mamata Banerjee ने कहा कि मैं नंदीग्राम से चुनाव लड़ूंगी और केवल नंदीग्राम से चुनाव लड़ेंगी, भवानीपुर से चुनाव नहीं लड़ेंगी। मात्र 1200 वोटों से Mamata Banerjee नंदीग्राम सीट से हार गई थी शुभेंदु अधिकारी से। तो लेकिन आप समझिए कि Mamata Banerjee इस बात को कहा कि अगर मैं चुनाव हार जाती हूं तो मैं मुख्यमंत्री नहीं रहूंगी, लेकिन यहां पे तस्वीर बदल चुकी है। Mamata Banerjee प्रचंड बहुमत के साथ चुनाव जीत रही हैं, ये साफ तौर से आसार दिखाई पड़ रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी को उम्मीदवार के तौर पर मिला भी कौन? वो मिली प्रियंका टिबरेवाल। प्रियंका टिबरेवाल 2014 में भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की थी। 2015 में भारतीय जनता पार्टी ने इन्हें नगर परिषद के चुनाव में उतारा, मात खा गई प्रियंका टिबरेवाल। ये वही प्रियंका टिबरेवाल हैं जो कभी बाबुल सुप्रियो की कानूनी सलाहकार हुआ करती थी और अभी बाबुल सुप्रियो भारतीय जनता पार्टी का दामन छोड़ के टीएमसी ज्वाइन कर चुके हैं। तो जरा आप इनकी काबिलियत पर एक नज़र डाल सकते हैं, ये कितनी काबिल होंगी Mamata Banerjee को शिकस्त देने के लिए, ये सारी चीज़ें आप समझ सकते हैं। 2021 के विधानसभा चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी के द्वारा प्रियंका टिबरेवाल को उतारा गया था और ये अट्ठावन हजार वोटों से शिकस्त खाई थी प्रियंका टिबरेवाल, और यही प्रियंका टिबरेवाल Mamata Banerjee को भवानीपुर सीट से शिकस्त देने के लिए निकली थी। लेकिन Mamata Banerjee ने ऐसा खेल किया कि जमानत बचाना प्रियंका टिबरेवाल के लिए मुश्किल हो रहा है। जी हाँ, जमानत बचा ले प्रियंका टिबरेवाल, वो काफी रहेगा। कांग्रेस पार्टी पहले से ही भवानीपुर सीट में सरेंडर कर चुकी है। कांग्रेस पार्टी ने अपना उम्मीदवार ही नहीं उतारा भवानीपुर सीट से। भारतीय जनता पार्टी ने अपना उम्मीदवार उतारा, लेकिन कोई भी बड़ा नेता प्रचार करने के लिए भवानीपुर नहीं गया। ना तो प्रधानमंत्री मोदी दिखे, ना गृह मंत्री अमित शाह दिखे, ना भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा दिखे, कोई नहीं दिखा। मतलब साफ तौर से भारतीय जनता पार्टी ये मान चुकी थी कि भवानीपुर में Mamata Banerjee को शिकस्त देना नामुमकिन है, और वही तस्वीरें आज दिखाई पड़ रही हैं। Mamata Banerjee प्रचंड बहुमत के साथ भवानीपुर सीट से जीत दर्ज करती हुई दिखाई पड़ रही हैं। मात्र चार राउंड की वोटिंग में Mamata Banerjee करीब 16,000 वोटों से लीड कर रही हैं और ये 21 राउंड की वोटिंग काउंटिंग होगी। आप समझिए कि 21 राउंड की जो वोटिंग काउंटिंग होगी उसके बाद एक अनुमान के तौर से कहा जा सकता है कि Mamata Banerjee करीबन डेढ़ से दो लाख वोटों से Mamata Banerjee प्रियंका टिबरेवाल को मात देने जा रही हैं। जी हाँ, डेढ़ से दो लाख वोटों से Mamata Banerjee प्रियंका टिबरेवाल को मात देंगी, ये कहा जा सकता है, जो पिक्चर अभी निकल के सामने आ रही है। Mamata Banerjee के घर पर, टीएमसी के दफ्तर पर हर तरफ जश्न का माहौल फैला हुआ है और Mamata Banerjee के जयकारे लगाए जा रहे हैं। ये हो भी क्यों ना, जिस तरह से उस भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त देने का काम Mamata Banerjee ने किया है, जिस भारतीय जनता पार्टी का पूरे हिंदुस्तान में भी डंका बज रहा है, जी हाँ डंका बज रहा है, ये कहने में कोई कुरेद नहीं है, क्योंकि 16 से ज़्यादा राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की अभी सत्ता है और उसी भारतीय जनता पार्टी को पश्चिम बंगाल में पानी पिलाने वाला कोई नहीं बच रहा है। फिलहाल आपको क्या लग रहा है, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी को पश्चिम बंगाल के अंदर एक बार फिर से करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा, इसको लेकर आपकी राय क्या है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इस तरह किसी और खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।